तो नमस्कार दोस्तों, the gb world में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं एक ऐसे इंसान का इंटरव्यू लिया हूं जिनका दोनों हाथ नहीं है। दोनों हाथ से दिव्यांग होते हुए भी वो लिखते इतने अच्छा हैं, पढ़ते भी हैं, कंप्यूटर भी चलाते हैं, साइकिल भी चलाते हैं, बाइक भी चलाते हैं, उसके बाद भी ये रिपोर्टिंग भी करते हैं। मतलब कि देखा जाए तो ये भारत के इकलौते पत्रकार हैं जो दोनों हाथों से दिव्यांग हैं। तो आप वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा कि अगर दोनों हाथ नहीं रहने के बाद।
नहीं देखिए, सच्चाई है कि मैं पैदा गाजीपुर में हुआ, पैतृक आवास मेरा गाजीपुर में, अभी हमारे मम्मी पापा गाजीपुर में ही रहते हैं और आना होता है बहुत कम, थोड़ा सा इस समय गाजीपुर में रहता हूँ। आप लोग देखते हैं, सभी लोग जानते हैं कि मैं कभी यहाँ रहता हूँ, कभी वहाँ रहता हूँ। तो इस तरह से नमक रोटी के चक्कर में सबको भागना पड़ता है। जितेंद्र ने पढ़ा कि नौकरी मिलेगा, नौकरी सरकार के खाते में जो जियो तैयार होता है उस जियो में जितेंद्र के लिए जो हंड्रेड परसेंट हो जाता है उसको नौकरी नहीं दी जाती है। आप पढ़ लिख के बहुत बड़े टैलेंट हो जाइए। गाजीपुर में चार ऐसे दिव्यांग हैं जिसके दोनों हाथ नहीं हैं, चार लोग ऐसे हैं, सभी लोग।
लेकिन जानता जानता आप ही को है आदमी।
अरे अब ये तो भगवान जाने, मैं भी नहीं जानता कि लोग मुझे क्यों जानते हैं। तो सभी लोग पढ़े लिखे हैं, ऐसा नहीं कि कोई पढ़ा लिखा नहीं है, सभी लोग हैं। लेकिन रहा सवाल जो जिस तरह से अगर देखा जाए तो मैं भी प्रयास किया, आज प्रयास का है तो सभी लोग आते थे, तो मैं भी जैसे वो लोग पेपर पत्रिका में आते थे तो मुझे लगता था यार मैं क्यों नहीं आ रहा हूँ।
अश्वनी लिखिए। अच्छा।
तो ये भी था, एक प्लस था कि मैं क्या करूँ कि ऐसे कि पेपर पत्रिका में आने, तो सबको एक मनोबल मतलब बढ़ने का एक वो होता है। तो आया और उसके बाद आज वही लोग कहते हैं भैया आपको देश विदेश जानता है, आज हम लोग बूझ गए।
Ashwani Tiwari six two nine one nine
तो उनको भी कहता हूँ कि भैया समय क्या होता है कि सबका आता है। आ, समय के साथ साथ मैंने कार्य किया है।
eight zero six double
आप देखते होंगे आज जाड़े के मौसम में सभी लोग अपने घर में रहते हैं, मैं जाड़े के मौसम में झारखंड में था, झारखंड से बिहार में था, बिहार से हरियाणा में था। क्यों था भाई? कुछ करने की जज्बा है और ये जुनून हमेशा आपको हमेशा कुछ अलग आईना दिखाएगा। लोग कहते हैं ना कुछ कर, आप करते रहिए, ये मत करिए, मतलब कर, कर्म पे विश्वास रखिए, फल की इच्छा मत करिए।
ये देखिए एक दिव्यांग आदमी, अगर इतना अच्छा मैं लिखूं तो भी नहीं होगा।
जिस दिन आप करने में निश्चित रखेंगे तो सफलता आपकी कदमों में चरण चूमेगी। ये यहाँ तक है
आ, आप जिस तरह से मुद्दों को उठाते हैं, गांव के मुद्दों को, तो क्या आपको ऐसा कभी हुआ है कि वीडियो बना के अपलोड किए और दूसरे जगह से फोन आया कि भाई वीडियो हटाइए?
जी। आ, मैं बता दूं आपको, आ, मैं पहले बता दूं, गोदी मीडिया नहीं है जितेंद्र। जितेंद्र स्वतंत्र पत्रकार है और डर किसी से नहीं है। फोन आता है कि आप नहीं करेंगे, यहाँ तक कि कान पे यहाँ पे ऐसे आ, अभी आपके बलिया में मैं गया था, बलिया का एक वीडियो किया, यहाँ पे बंदूक रख दिया गया, बारिश हो रही थी, बंदूक रखा गया कि बेटा वीडियो उतार दो ना तो मार दिया जाएगा। हम कहें कि जितेंद्र को मौत नाम से डरे नहीं है, गोली आप चलो पिटपिटवा से हम डरेंगे, अरे जो मारने वाला था उससे नहीं डर पाएंगे, ये पिटपिटवा से हम डरेंगे। तो लास्ट में पता चला कि अरे भैया छोड़ दीजिए, सरदार है गड़बड़ हो जाएगा। हम कहें कि आपको लगता है कि जितेंद्र यहाँ पे अकेले खड़ा है, एक लाख लोग मेरे साथ खड़े हुए हैं, लगता है ना कि मैं अकेले आऊँ, तो ये सब होता रहता है। बंदूक मारना, लोगों का धमकी देना, आप दो, हमारे में अगर काबिलियत हो कि आपके धमकी से भी लड़ूंगा और आपके गोली बंदूक से भी लड़ूंगा, काबिलियत होनी चाहिए, डर नहीं है सर किसी भी चीज़ का।
अभी एक आप खान सर पे गाना गाए थे, गा, आपके चैनल से गाना गाए आया था, एक लाइन उसका थोड़ा सुन सुन गुनगुना दीजिए।
जी। जी जी। आ, खान सर पे ऐसे था कि खान सर का ही वीडियो था जो मुझे पूरा देश विदेश वायरल कर डाला, और खान जैसे लोग ने मुझे चूज किया कि नहीं जितेंद्र जी को आना चाहिए मेरे पास। Khan sir, Rahman sir, S K Jha, R K Srivastava, ऐसे लोग मुझे तो कभी सपने में नहीं सोचा था कि जो टीवी में दिख रहा है मुझे बुलाएगा। मैं क्या हूँ भाई कि मुझे बुलाएगा, लेकिन जिस तरह से बुला के सम्मान दिए, ये जितेंद्र आजीवन उन लोग का ऋणी भी है कि इस तरह से है। और मैं बता दूं कि जो गाना गाया था ऐसे ही था। अब तक सभी लोग भोजपुरी में गाना गाया, लेकिन भोजपुरी सच्चाई है कि मैं भोजपुरी से थोड़ा सा, भोजपुरी मेरी माँ ने मुझे वो सिखाया है, लेकिन असली अश्लीलता हो गई है भोजपुरी में। आप भी देख रहे हैं आए दिन पंगा रहता है भोजपुरी में, अब मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई पंगा हो, तो ऐसे ही था।
तो जो खान सर का गाना था एक लाइन थोड़ा गुनगुना दीजिए, आप गायक तो है नहीं है लेकिन गुनगुना दीजिए।
<laughs> ऐसे था खान सर पे एक गाना मैंने मतलब उस पर गाया कोई और था, लिखा कोई और था। अब मुझे ये छः महीने पहले से सब चल रहा था, क्योंकि अब आने वाली मेरी फिल्म भी है, बहुत जल्द मैं फिल्म में भी आ जाऊंगा, अब बहुत जल्द बड़ा एक प्लेटफॉर्म मिलेगा।
ये
ऋतिक रोशन के साथ मेरा पहला फिल्म होगा। तो
ये josh express और jitendar divyang जी का सबसे बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि ये फिल्म में आने वाले हैं, वो भी ऋतिक रोशन के साथ में।
हाँ, तो मेरा पहला फिल्म ऋतिक रोशन के साथ होगा, नहीं तो सोनू सूद जी के साथ, दोनों लोग से हमारी बात चल रही है। तो मेरे जीवनी पे ही वो फिल्म होगा। तो उन्होंने कहा कि जितेंद्र जी हम लोग चाहते हैं कि मुंबई आइए, तो मैं मुंबई में मेरा अपॉइंटमेंट बुक हो गया है, आ, मार्च में मैं मुंबई में रहूँगा, हो सके तो मेरी फिल्म मुंबई से स्टार्ट हो जाए। तो ऐसे था, गाना गाने का शौक नहीं था, एक एक्टिंग जैसे मैं कहे लोग कि भैया आप एक्टर भी हैं क्या, एक्टिंग भी कर लेते हैं, तो हम कहें कि यार ये तो मैं सीख के नहीं आया हूँ, लेकिन हाँ एक चीज़ है कि शेर को अगर जंगल में खड़ा कर देंगे ना भाई तो शिकार करना भूलेगा नहीं। जितेंद्र को कहीं आप खड़ा करके देख लीजिए, चाहे एक्टिंग करने में देख लीजिए, चाहे गाना गाने में देख लीजिए, चाहे डांस करने में, चाहे कहीं भी आप खड़ा करके देख लीजिए, जितेंद्र पाछे नहीं हटता है। इसी का then है कि आप जैसे लोगों से मुलाकात हो जाती है।
एक ऐसे गिनती से हमें बताइए कि आप क्या-क्या कर लेते हैं।
आ, यार अच्छा आप हमें बताइए कि मेरा हाथ नहीं है, मैं क्या नहीं कर सकता हूँ, ये पहले बताइए आप।
म्यूजिक, गाड़ी गाड़ी
क्यों गिनती तो मैं जो आता है आप, आपका मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, आप बताइए कि ऐसा कौन सा ऐसा कार्य होगा कि जिसको मैं नहीं कर पाता हूँ।
नहीं, देखिए अब मैं अब जहाँ तक जानता हूँ आप चार चक्का गाड़ी चला लेते हैं, दो चक्का गाड़ी चला लेते हैं, साइकिल चला लेते हैं, म्यूजिक बना लेते हैं, चला बजा लेते हैं, कलम से लिख लेते हैं, माइक पकड़ लेते हैं, चाय पी लेते हैं, तो अब हम क्या बताएं।
हम्म। <laughs> तो फिर आप वो क्वेश्चन रखिए जिसको हम नहीं कर पा, जब आप खुद बता रहे हैं कि आप सब कुछ, तो ऑल इन वन और जो मल्टी टैलेंट है ना, ये आप जैसे लोगों का दिया हुआ है, सब कुछ कबूल किया और अच्छा लगता है, कर लेता हूँ। मुझे भी नहीं पता, जैसे अ, साइकिल रेसिंग कर रहा था तो किसी ने, आप जैसे मीडिया ने सवाल किया कि जितेंद्र जी क्या होता है कि अ, आप साइकिल को कैच मतलब पकड़ते कैसे हैं? सच्चाई है कि मेरे पास हाथ नहीं है, मैं साइकिल को कैसे पकड़ूंगा? पकड़ना तो पकड़ेंगे हैंडल को तभी तो चलेगी ना। लेकिन मैं कहा कि ये तो मैं भी नहीं जानता हूँ, लेकिन हाँ मुझे अपने आप में विश्वास है और विश्वास है कि मैं उस साइकिल को चला लूँगा, आप कुछ भी दे दो मैं चला लूँगा, ये जानता हूँ।
अगर देखा जाए तो अपने दो तीन ज़िले में एक jitendar divyang मिलेंगे गाजीपुर ज़िले में, और बलिया ज़िले में मिलेंगे लक्ष्मी साहनी जी। इनका दोनों हाथ नहीं है और उनका दोनों पैर नहीं है। सर, आपका उनसे मुलाकात हुआ है कि नहीं?
हाँ नहीं हुआ है, बागी बलिया और ऐसे ही आप भी जानते हैं, वीरों की धरती शहीदों का देश, गाजीपुर जिला उत्तर प्रदेश।
<laughs>
मैं भी गाजीपुर जिले से बिलोंग करता हूँ और गर्व करता हूँ कि गाजीपुर की मिट्टी से जितेंद्र पैदा हुआ है, बहुत गर्व होता है। और गाजीपुर का एक एक पन्ना उठा के देखेंगे तो कोई ना कोई वीर उसमें आएगा, चाहे वो अ, म, कि लोग कहते हैं कि शहीदी आप पन्ना उठा के देखिए, या फिर गायकी का पन्ना उठा के देख लीजिए, चाहे हमारे जैसे दिव्यांगों का पन्ना उठा के देख लीजिए, जितेंद्र नंबर वन पे आएगा।
आपके मन में सबसे पहला ख्याल कब आया कि हम यूट्यूब पर रिपोर्टिंग का काम काम करेंगे?
नहीं कि देखिए ख्याल तो अगर देखा जाए मेरा आज भी अबाउट अगर आप खोल के देखेंगे, josh express अबाउट खोल के देखेंगे तो आज भी क्या होता है कि 2011 का दिखाई देगा। लेकिन काम करने का जो जुनून आया, आ, मेरे हाथ में ना मोबाइल था, ना कैमरा था, ना मतलब नेट था, कहाँ से कर पाता? इसके लिए तीन चार चीज़ तो होना ज़रूरी है, तो नहीं था। 2020 में आया और 2020 में मुझे भी नहीं पता चला कि छः सात महीने में जितेंद्र इतना आगे चला जाएगा, छः सात महीने में मेरी ज़िंदगी इतनी बदल जाएगी, ये मुझे भी नहीं पता था। आटा एक ही वीडियो मैंने डाला और उसी वीडियो से वायरल हो गया, तो ऐसे ही था बस।
अभी आपका दो गाना आने वाला है और सुना नहीं रहे हैं, और दोनों गाना हम लोग सुनेंगे।
<laughs> अब गाना मैं सुना, अब सुना भी दूंगा तो कोई मतलब नहीं रहेगा, दर्शक सुनेंगे नहीं। <laughs> तो इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग फिर से एक बार josh express पे जाइए और वो गाना उस पर पड़ा हुआ है उसको भी देख लें। अब आज नहीं तो कल निश्चित आ, खान सर वाला और जितेंद्र है।
देखिए वो समझाने से नहीं चला, दर्शक तो देख ही लेगा, लेकिन आपको इस चैनल पे एक लाइन खान सर वाला और एक लाइन अपना जो अभी अपने ऊपर बनाए हैं गाना, उसका एक एक
<laughs> जी। जैसे अपने ऊपर मैं नहीं बनाया हूँ, कोई मुंबई का है जो उदित नारायण जैसे लोगों के साथ गाते हैं, राजा जी हैं और राइटर शशि सिंह जी हैं। तो ये लोग मुझे मुझे जैसे मेरे ज़िंदगी पे किताब भी लिखी जा रही है, मेरे ज़िंदगी पे फिल्म बनने वाली है, तो ये जो लिख रहा है वो जानता है ना, मुझे तो पता, अगर मैं ही खुद अपनी तारीफ़ करूँ तो फिर क्या मतलब है, गलत कर रहा हूँ तो बताइए, इसलिए मैं नहीं चाहूँगा।
खान सर खा खान सर हम लोग
<laughs> खान सर मैं सिर्फ एक्टिंग किया था, इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं खुद अपनी काबिलियत मैं बताऊँ तो अच्छा नहीं है, आप बता रहे हैं अच्छा लग रहा है, दर्शक भी जानना चाहेंगे और मैं बता दूंगा तो, तो इस तरह से है।
देखिए दर्शक का मांग है एक लाइन खान सर वाला गुनगुनाइए, एक ही लाइन गा दीजिए कविता के टाइप में।
आ, खान सर वाला गाना अभी हाल ही में था। हाँ, जैसे इस तरह से था कि आ, आ, हिंदुस्तान के हो जान सर, और आप जैसे है कि हिंदुस्तान के हो जान सर खान सर।
Khan sir, Khan sir, Khan sir, ऐसा ही कुछ था, पूरा नहीं कर पाएंगे, तो इस तरह से है।
चलिए, ये गायक तो नहीं है लेकिन मल्टी टैलेंट ज़रूर है।
<laughs> हाँ, ऐसा ही है बस।
<laughs> तो दर कितना मिनट का हो गया? फिर बात किया जाए तो मन नहीं भरता। हम लोग तो हालांकि सुबह में ही आए, आ गए थे और अभी वीडियो शूट कर, क्योंकि बात करने से मन नहीं भर रहा था सर से। तो आगे क्या बात करें, आगे सर का सब कुछ पब्लिक है और जो भी देखना है आप josh express पर आप जाइए और इनके जीवन के बारे में जो भी आपको बात जानकारी लेना है आप वहाँ देख सकते हैं या अन्य भी चैनल, चैनल के माध्यम से आप देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ये देखिए
आईना, आईना कभी झूठ नहीं बोलता है, जैसे है ना, आईना कभी झूठ नहीं बोलता है।
आईना, आईना सच
ऐसे लोग कहते हैं कि आ, भारत के संविधान में वर्णित है कि जो भी पत्रकार है, जो भी मीडिया है, अ, चौथा स्तंभ माना जाता है। तो चौथा स्तंभ कभी झूठ नहीं बोलता है। और जिस तरह से इसका नाम है आईना, ये तो मैं बड़ा सोच रहा हूँ कि वाकई आईना है या फिर दिखाने वाला आईना है, लेकिन मुझे लग रहा है कि जहाँ तक कि आईना सच दिखाएगा और अपनी भूमिका को निभाएगा और उस संविधान में जो वर्णित है उस संविधान की जो भी है पंक्तियों को हमेशा अपने दिमाग में रखते हुए, कानून के दायरे में रखते हुए, अपने निष्पक्षता से हमेशा सच-, सच्चाई दिखाने का काम करेंगे। मैं उनसे यही उम्मीद करूंगा। और आपका जो चैनल है the gb world, अब जिसका नाम ही the gb world, पूरे वर्ल्ड, वर्ल्ड में आप समझ सकते हैं कि होता क्या है। मैं पढ़ा लिखा थोड़ा सा कम ही लेकिन समझदार हूँ, बस यही है।
दुनिया।
<laughs> तो ये, आ, यही है सब आप लोग के बीच है।
सर ये झूठ, ये झूठ बोल रहा है कि पढ़े लिखे नहीं है और ये पढ़े लिखे बहुत जा
<laughs> आ, मैंने, मैंने ये नहीं कहा कि पढ़ा लिखा नहीं हूँ, पढ़ा लिखा थोड़ा कम हूँ लेकिन समझदार हूँ। मैं ये नहीं कहा कि पढ़ा लिखा नहीं हूँ। <laughs> आप समझिए, गलत है, गलत है।
तो चलिए, ये दोनों अपना ही चैनल है और इसको सब्सक्राइब जरूर करिएगा और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।
Thank you sir, thank you.